हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत करता हूँ हमारे एक और नई वीडियो में और आपके सामने पियानो का एम्प्लिफायर और इसका पूरा फुल कनेक्शन आपको मैं आज की वीडियो में बताने वाला हूँ और दोस्तों यह एक हजार वाट का एम्प्लिफायर है दोस्तों इस परकार का जितने भी एम्प्लिफायर होते हैं पियानो बनाता है और इस एम्प्लिफायर में किस परकार से कनेक्शन बेस ट्रिवल बोर्ड का होता है वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ और साथी साथ यह ड्राइबर का बोर्ड का भी कनेक्शन में आपको बताने वाला हूँ और साथी साथ यह भूलम का भी कनेक्शन में बताने वाला हूँ और यह बेस ट्रिवल बिटी बोर्ड जो है उसका भी कनेक्शन में बताने वाला हूँ दोस्तों मैंने इसके बारे में यह जो मूडूलस आप देख रहे हैं 221943 का इसका पूरा connection मैंने वो सारे वीडियो में मैंने बताया है दोस्तों ये सारे का सारे resistance मैंने इसको change कर दिया है तो इतना तो आप ये normal सी बात है ये इसका connection ये आपको फिर भी नहीं आता है तो comment में जरूर लिखेगा इसका भी connection कैसे होता है बहुत सारे वीडियो में मैंने बताया है लेकिन आज की वीडियो में हम BT बोड का connection में बताऊंगा और इसका driver बोड का connection मैंने करके रखा हूं और कैसे कैसे मैंने किया है दोस्तो ये 1000W का driver बोड है ये 500W से लेकर के 1000W amplifier में huge होता है और ये दोस्तो अच्छी quality का driver बोड है मार्केट में असानी से मिल जाता है दोस्तो जब भी ले तो अच्छी quality का ही driver बोड मार्केट से ले मैंने आप देख सकते हैं एक low quality का जो driver driver बोड मेरे सामने है जो कि इसका resistance काफी पतला पतला होता है और ये बहुत जाल्दी खराब होता है दोस्तों और इसका audio कि उतना जितना original वाल में मिलता है अच्छी quality का audio मिलता है उतना इसमें नहीं मिल पाता है तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं इसमें ये दो रेजिस्टेंस इसमें कितनी मोटी रेजिस्टेंस दिया है इसमें दो वाट का रेजिस्टेंस दिया है और इसमें दो रेजिस्टेंस है एक वाट का रेजिस्टेंस दिया है कि कि मैंने व्द्रूज किया था लेकिन मुझे समझ में नहाए तो मैं नहीं हटा दिया कि डोस्तों बने रही वीडियो के नंतक पूरा वाच करेंगे तो यह आपको समझ में आएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो हम सुरू करते हैं इसका पूरा कनेक्शन दोस्तों एक और रिक्वेस्ट है कि मेरा वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले तो आप मेरे चैनल के साथ जुड़ें ताकि मेरा हर एक वीडियो का नोटिपीकेजन आप सभी लोगों तक पहुंचता रहें तो सबसे पहले दोस्तों यह जो कि मैंने कनेक्शन किया है वो डायरेक यहां पर भोलम पर आता है दोस्तों इसमें दो कनेक्शन होता है दोस्तों यह रेडवाली वायर में पहला जो connection होता है वो ground होता है दूसरा यह audio signal आता है दोस्तों तो ground का connection जो है दोस्तों आप तीसरी वाली पिन पे आप करें और audio का जो connection होगा दोस्तों यह पहली वाली पिन पे करें और यह बीच वाली जो वायर है दोस्तों यह output होगा यहां से एक बार फिर से समझ लिजे दोस्तों यहां से दो connection निकलता है एक ground और एक audio का और यहां पे ground तीसरी वाली में चला जाएगा ground तीसरी वाली में चला जाएगा और इस audio का signal पहली वाली पिन पे इन होगा यह भोलम के पास और उसके बाद जिस तरह से यह भोलम चड़ाते हैं तो यहां से बीच वाली पिन से आउट होगा आउट होने के बाद जो यह output जो निकलेगा दोस्तों अब देख सकते हैं यह बुलू वाली जो वायर है यह बुलू वायर का जो यहां पे बेस ट्रिवल बोर्ड में इन्पुट होगा दोस्तों तो यहां पे इन्पुट मैंने किया है और आप जब भी बीटी बोर्ड में आप देखेंगे तो यहां इन्पुट और आउट्पुट लिखा हुगा रहता है और मैंने यहां पे इन्पुट किया है एक ग्रॉंड है दूसरा इन्पुट है और उसके बाद यहां से आउट्पुट हुआ है दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से समझ लेजिए आउडियो इन्पुट यहां हुआ है पहली वाले पिन पे दूसरी वानली पिन से आउट हो करके इस बेस्ट ट्रिबल बोर्ड में इहां इन्पुट हुआ है फिर यहां से आउट हो करके यह ड्राइवर बोर्ड पे में आउडियो इन्पुट होता है दोस्तों और यह ड्राइवर बोर्ड जो है यह पूरे चैनल को चलाने का काम करता है दोस्तों इसका कनेक्शन भी मैं आपको समझा देता हूं कि मैंने किस प्रकार से किया है तो यहां पे आप दो ट्रांजिस्टर आप देख रहे हैं एक पंदरे जीरो बतीस और दूसरा पंदरे जीरो तेतीस है दोस्ती यह दोनों ट्रांजिस्टर पी और इन पी अन होता है जो की डवल सप्लाई पे काम करता है बामन सो और उनेस तेतालिस तो दोस्तो पंदरे जीरो बतीस पलस बोल्टेज के लिए काम करेगा बामन सो ट्रांजिस्टर के लिए और पंदरे जीरो तेतीस जो है माइनस बोल्टेज के लिए काम करेगा जो उनेस तेतालिस के लिए होगा तो यह तीने ओं कनेक्शन को आप बारिकी से आप समझ लेना है तो कि दोस्तों यह चैनल में आप देखिए इस तरफ बामन सो लगा हुआ और इस तरफ उन्हें 243 लगा हुआ है तो यहां पर 150 32 लगा हुआ है कि यह पहली वाली पीन आप देख सकते हैं पहली वाली पीन आपको नहीं समझ में आएगा तो यह कापेश्चीटर पंदर वाली शीटर रहेगा उसका पलस में बोटे का सप्लाया है जो कि इसका क्नेक्शन बामन सो ट्रांजिस्टर के बीच वाली पीन यानि कलेक्टर पे मैंने किया हुआ हुआ है इसके ठीक बगल वाली पीन जो है दोस्तों जो बेस के लिए जाएगा दूसरी वाली पीन जो बामन सो ट्रांजिस्टर का पहली वाली पीन जो वन वाट में जो रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है इसका बेस पे जाता है दोस्तों कि तीसरी बाली पीन जो है आप अपने एंप्लेफार का हैं समय के सो तो यह तीन क्नेक्शन दूसंकний और 8 कि पीन जो है जो कि पिन जो है वो ग्रावन के लिए दोस्तों ये चारD connection हो चुका है ये создb Ke aim चनेक्शन के लिए है यो की हिमाहर सप्लाइ का रहनों पे मैं ने दिया है कि उझा है। उझार को हो चुका है दोस्तों आज आते हैं इस प्रफ से कंदर 0 33 का जो है उसका प्रकार से लिए जो कि पहले वाज़ पिन जो की अंदर जीरो टेटीस का माइनस पॉइंट पर लगा हुआ रहता है यह उन्हेस्ट तालिस का यह बीच वाली पिनियानिक कलेक्टर पर करना से उसी प्रकार से जिस प्रकार से मगान पर का करेंशन किया था ढमर्ट का पर नियुक पर से वाली पिन जो आ जो है सपीकर पर जाएगा यह यहां से ऑठोर्ट होता है यह यह स्पीटर लगा दोस्तों यह सक पूरा इसनुर्ट सेक्षन है दोस्तों कुछ भी डाउट होता है कमेंट करके जुरूर बताएगा या आपको कुछ नहीं सब्सक्राइब करके मैं बताओ लगर सकते हुएक्षनों करना इय्यूं validि लिए रहीं बती प्राईब करेक्शना करेक्शन जएब गिंगО झाल झाल